और AgendaAajTak में हमारे साथ अगले मेहमान इस समय आ रहे हैं एनसीपी के वरिष्ठ नेता Praful Patel, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं। और Praful Patel की खास बात उनके लुक्स के अलावा जो कही जाती है राजनीति में, वो ये है कि वो राजनीति के सबसे बड़े चुंबक हैं। स्वागत है Praful Patel आपका AgendaAajTak में।
नमस्कार रोहित।
चुंबक आप और शरद पवार दोनों हैं, ये तो आपने महाराष्ट्र की सरकार बनाई उससे पता लग गया, उस पर हम आगे बात करेंगे विस्तार से। लेकिन सबसे पहले मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला साल आज पूरा हो रहा है, आप इस एक साल को कैसे देखते हैं?
देखिए, हम डेमोक्रेसी में जहां पर सब लोग मानते हैं और विश्वास रखते हैं, तो इस बात को तो उनको बधाई देनी होगी कि उनको दूसरी बार इस देश की जनता ने पूरे बहुमत के साथ चुनकर दिया। ये अपने आप में एक बड़ी बात है। और उनको लोगों ने जब चुनकर दिया है तो एक साल जब आज पूरा होता है तो विश्लेषण भी करना, क्योंकि आखिर लोकशाही में ये भी जरूरी है कि हम हर चीज का विश्लेषण करें। अभी आ, आप देखेंगे तो अभी ये पूरा देश ये कोविड के वजह से एक संकट में गुजर रहा है और ये संकट कोई सामान्य नहीं है, विश्व का संकट है, देश के लिए भी उतना ही बड़ा संकट है। और इसलिए जो प्रधानमंत्री जी ने या सरकार ने जो फैसले किए उसके साथ मैं नहीं समझता हूं कि किसी को भी कोई मतभेद रहा। पूरे विपक्ष ने, हमने, सभी लोगों ने उनके हर कदम को कदम मिलाकर साथ देने का काम किया है। लेकिन ये पूरी बातों को जब मिला जुला कर देखते हैं तो अब क्योंकि दो महीने से ज्यादा हो चुके हैं, अब देश में बहुत सारी चीजों पर अब फैसले, ये भी अहम फैसले करने होंगे। यही सरकार की सबसे बड़ी चुनौती है और हम चाहते हैं सरकार सही फैसले ले, उसमें भी हम साथ देंगे। आपने जो पिछले दो महीने से माइग्रेंट्स का जो लोगों का जो इशू है, हम बार-बार टीवी में देखते हैं, हमने अपनी आंखों से अनुभव किया है, बहुत दुख होता है। दुख इसलिए नहीं होता है कि केवल उनको आपदा हुई, उन पे इतनी परेशानी आई, चलना पड़ा, लोग मौत, लोगों को मौत का सामना करना पड़ा, वो तो एक पार्ट है। लेकिन साथ-साथ में ये भी उतना ही बताता है कि इतने बड़े हमारे देश में आज भी करोड़ों करोड़ों लोग ऐसी परिस्थितियों में जी रहे हैं कि जिसका हम मतलब कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। और ये सबसे बड़ी चुनौती सरकार के लिए है। आज मोदी जी छह साल से प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने उनके, मैं अभी देख रहा था मंत्री महोदय कुछ उनकी उपलब्धियों के बारे में बात कर रहे थे। हर सरकार की उपलब्धियाँ होती है। उन्होंने भी अपने भाषण में कई बार कबूल किया कि मेरे अलावा भी पिछली सरकारों ने काम किया है, वैसे हमको भी उनकी उपलब्धियों को मानना पड़ेगा। लेकिन छह साल के बाद आज भी हमारे देश में इतनी बड़े पैमाने पर गरीबी है, लोगों को अपने घरों को छोड़कर रोजगार केवल मजदूरी करने के लिए, दो वक्त की रोटी कमाने के लिए जाना पड़ता है और इन हालातों में रहना पड़ता है। आज मुंबई में लाखों लाखों लोग पूरे देश से आते हैं यहाँ पर काम करने के लिए। ये कोई सामान्य बात नहीं है। हमारी मुंबई की, महाराष्ट्र की इकोनॉमी को लिए भी अच्छा है, फायदा है, लेकिन साथ साथ में एक कितना बड़ा मानव प्रश्न हमारे देश में हमको देखने मिला है। ये मोदी जी के लिए मैं समझता हूँ कि छह साल के बाद एक प्रकार से एक आई ओपनर होगा कि जिससे उनको भी महसूस होगा।
पटेल साहब, हमने बहुत सारे लोगों से बात की है पिछले कुछ दिनों में, उसमें विपक्ष के नेता भी रहे हैं, उसमें सत्ता पक्ष के नेता भी रहे हैं, और अब जब आपने ये मुद्दा छेड़ दिया है माइग्रेंट्स वाला, तो बहुत सारे लोगों का यह आरोप है कि जब यह तय हो गया था जो जहाँ है वहाँ रहेगा, उसमें राज्य सरकारें अगर अपनी जिम्मेदारी से नहीं भागती, कम से कम खाने की, रहने की इस बात की गारंटी ले लेती मजदूरों की, तो मजदूरों के भागने की नौबत नहीं आती।
जी। देख देखिए एक देखिए देखिए अगर अगर माइग्रेशन खाली मुंबई या महाराष्ट्र से और राज्यों की ओर होता तो मैं समझ सकता हूँ कि इस सरकार की विफलता है।
क्या आपको लगता है आपकी सरकार नहीं कर पाई उस चीज को?
जब आपको गुजरात से, कर्नाटक से, तमिलनाडु से, दिल्ली से, हर जगह से आपको लोग दिखते हैं कि अपने अपने गांवों और घरों, इसलिए नहीं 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 इसीलिए नहीं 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 इतना इतना राज्य सरकार पे दोष देना ये योग्य नहीं है, बिल्कुल नहीं है मैं समझता हूँ, क्योंकि एक दिन हम लोगों ने रातों रात इसको lockdown किया, ठीक है, हम उसके लिए भी कोई प्रश्न नहीं करते हैं, लेकिन जब इतने बड़े लाखों की संख्या में लोग जब अपने घरों को छोड़कर और अब किसी भी सरकार की या यंत्रणा को, पुलिस को कोई समझने के, रुकने के लिए तैयार ना हो, तो क्या उनके पर लाठी चलाएँ, गोली चलाएँ, क्या करें?
मैंने इसीलिए हर राज्य सरकार पर सवाल पूछा आपसे, केवल महाराष्ट्र पर नहीं।
आखिर लोग अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं और अपने घरों तक जाने की, इसीलिए मैं समझता हूँ कि ये पूरे lockdown में बाकी सब बातों को एक बाजू रखिए, निश्चित सरकार ने जहाँ अच्छे काम किए हैं, सरकार को भी वक्त जरूरी था, lockdown नहीं होता तो इतनी मेडिकल फैसिलिटीज, इतने ICU, isolation ward, PPE kit, दवाइयाँ, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर, ये भी उनको प्राप्त करना थोड़ा समय तो लगता ही, और ये हमारे लिए नहीं पूरे विश्व के हर देश के लिए लागू था, इसलिए सरकार के उसमें मैं दोष नहीं दूँगा। लेकिन जब माइग्रेशन होना शुरू हुआ, मैं समझता हूँ कि जो निर्णय आज ट्रेनों का चलाने का, बसेस देने का, फ्री में भेजना, जो भी कुछ है, ये अब जो निर्णय लिया जा रहा है, यही निर्णय अगर थोड़ा पहले लिया जाता है, एक महीने पहले, तो और लोग अपने अपने गाँव पहुँच जाते, तो जो ये एक अफरा तफरी मची हुई है, हड़कंप मच गया पूरे देश में, इसमें हम लोगों को थोड़ी राहत मिलती और सरकार को भी मैं समझता हूँ कि ज्यादा समय इन चीजों के अलावा जो कोविड कोरोना की जो परेशानी है, जो मेडिकल और बाकी की जो चीजें करने की ये जरूरत थी, कंटेनमेंट वगैरह वगैरह, इसमें ज्यादा सफलता मिलती, ऐसा मेरा मानना है।